अगर आप सेना के तीनों विंग में से किसी में भी ऑफिसर बनने की खुआईश रखते हैं तो आपके लिए इसे पूरा करने का शानदार मौका है UPSC ने कंबाइन डिफेंस सर्विस एक्जामिनेशन के लिए फॉर्म निकाला है अगर आप इस परिक्षा के लिए ज़रूरी योगता को पूरी करते हैं और इसमें रुची रखते हैं तो आप 19 नवेंबर 2019 तक ऑनलाइन अप्लाय कर सकते हैं वेकेंसी से जुड़ी कुछ मुख्य बाते इस वेकेंसी में कुल 418 सीटों को अलग-अलग पदों के रूप में भरा जाएगा इस परिक्षा में कैंडिडेट का सिलेक्षन, लिखित परिक्षा और SSB इंटर्व्यू के आधार पर किया जाएगा कम्बाइन डिफेंस सर्विस इग्जामिनेशन पोस्ट के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाके आप अप्लाय कर सकते हैं परिक्षा शुल्ग इस परिक्षा में अप्लाय करने वाले जनरल और OBC कैटिगरी के कैंडिडेट को परिक्षा फीज के तौर पर 200 रुपे जमा कराने होंगे फीज पेमेंट, डेबिट कार या क्रेडिट कार या नेट बैंकिंग या SBI चलान के जरीए कर सकते हैं इसके अलावा महिला, SAC, S.T. कैंडिडेट को इस परिक्षा के लिए अप्लाय करने पर कोई फीज जमा नहीं करनी है जरूरी तारीक है ओनलाइन अप्लाय करने की शुरुआद 30 अक्टूबर 2019 से है ओनलाइन अप्लाय करने की आखरी तारीक है 19 नवेंबर 2019 चलान से फीज पेमेंट करने की आखरी तारीक 18 नवेंबर 2019 तक है लिखित परिक्षा की तारीक 2 फरवरी 2020 घूस लेना अप्राद है अगर कोई आपसे नौकरी लगवाने की बात करके रिश्वत मांगता है तो तुरंत एंटी करप्षन ब्यूरो में शिकायत दर्ज करवाए या फिर आप हमारे पास शिकायत दर्ज करा सकते हैं आपको सबूत देना होगा हमारी टीम उस शिकायत पे तुरंत एक्षन लेगी अगर आपको ये चानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए और देखते रहिए प्रिया ट्रावल लाइट